आर्थिक तंगी से जूजरा तालीबान अब बुद्ध की उन मुर्तियों को देखने के लिए टिकेट बेच रहे जिने 22 साल पहले तालीबानी अधिकारियों ने ही तुड़वा दिया था दे वाशिंग्टन पोस्ट की रिपोर्ट से इस बात का खुलासा किया है बताया गया है कि अफगानिस्तान के बामियान इलाके में बुद्ध की मुर्तियां टूरिजम की जर्य कमाई का जरिया बन रही है तालिबान के कल्चर मिनिस्टर अतिकुल्लाह अजी जी ने एक इंटर्वियू में कहा बामियान और बुद्दा हमारी सरकार के लिए उतने ही महत्पून है जितने की दुनिया के लिए ये महत्पून है इनकी सुरक्षा के लिए एक हजार गार्ड निक्त किये गए हैं ये इलागे में टिकेट की भी निग्रानी कर रहे हैं सूचना और सांसरती विभाग के निदेशक सैफर रह्मान मुहमदी ने कहा कि दो दशक पेले हुई घटना के बारे में अभी बात करने से कोई मतलब नहीं है अब आगे बढ़ने का समय हैं बामियान अफगानिस्तान के सबसे गरिब प्रांतों में शामिल है हिंद कुष की पहाड़ियों के बीच बसे बामियान के जदाता लोक सिर्फ आलू की खेती और कोईले के खननन पर निरबर है यिनोसके ने 2003 में बामियान को एत्यासिक स्तलका दर्जा दिया था अब बुद्ध की मुर्तियों की खाली जगह के सामने बंदुगदारी गाट देना थे यहां अफगान परिटकों के लिए 3 रुपे और विदेशी परिटकों के लिए 282 रुपे का टिकेट रखा गया है यहांपर 2015 के बाद से लेजर शो होता है पिछले साल 2 लाक से भी ज़्यादा अफगान परिटक बामियान पहुचे थे इनमेंसे हर वेक्ति ने उसरत 5,000 रुपे खर्च किये थे इसी के साथ बने रही है राजनामा टिवी के साथ दाने बाद